Finance से पर्सनल लोन अगर आप अप्लाई करना चाह रहे हो दोस्तों, आपको पैसों की ज़रूरत है और आप चाह रहे हो Bajaj Finance से पर्सनल लोन लेना, तो मैं आपको इस वीडियो के द्वारा बताऊंगा Bajaj Finance Personal Loan कैसे आप लोग इजीली घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ले सकते हो। ये कहाँ से मैं अप्लाई कर रहा हूँ जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इजीली आप लोग जाके अप्लाई कर पाओगे। तो ये चल रहा है 2024 और यहाँ पर बहुत सारे लोगों को फिनेंशियल प्रॉब्लम हो सकता है, तो और उस प्रॉब्लम के कारण आप लोग पर्सनल लोन ढूंढ रहे हो। तो Bajaj Finance आपके लिए कैसा होगा और इसमें लोन कितना आप मैक्सिमम ले सकते हो, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगता है, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है, कितने दिन के लिए ले सकते हो, क्या एक्स्ट्रा चार्जेस और फीसेज है, कैसे ई एम आईज बढ़ता है और कैसे आप ई एम आईज कम से कम कर पाओगे, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हो गोल्ड टाइगर यूट्यूब चैनल और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और बेल घंटी को नहीं दबाया तो दबा के ऑल पर ज़रूर क्लिक कर देना। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि इस वीडियो के नीचे हेल्प मी ज़रूर लिख देना। अगर आपको फिर भी इस वीडियो को देखने के साथ बाद भी Bajaj Finance personal loan apply करना नहीं आया और ना ही आपको लोन नहीं मिल पा रहा है तो मैं ज़रूर आपको हेल्प करने की कोशिश करूंगा, कमेंट पे रिप्लाई ज़रूर करूंगा। इस वीडियो को प्यारा से एक लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है हमें और अच्छे अच्छे वीडियो लाने में मदद करता है, तो प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर कर देना। दोस्तों आपको रोज़ाना यहाँ से लोन से जुड़ी वीडियोस मिल जाएगा, तो प्लीज़ हमारे वीडियोस को ज़रूर देखें। इस एप्लीकेशंस के द्वारा मैं आपको पर्सनल लोन Bajaj Finance का लेना सिखाऊंगा। उसके साथ साथ दोस्तों अगर आप लोगों के पास, किसी के पास भी, भी Bajaj ईएमआई कार्ड है या नहीं है, या आप उसका लिमिट बढ़ाना चाहते हो या उससे पैसा आ, कैसे निकालना है ये जानना चाहते हो, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। हमारा रिसेंट में वीडियो आएगा Bajaj Finance के ऊपर सारी कंटेंट जिससे आपको हेल्प मिल जाएगा। दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ मेरा ईएमआई कार्ड्स का लिमिट, जिससे आप पता कर सकते हो कि मेरा ईएमआई कार्ड का लिमिट क्या है और इसका लिमिट कैसे बढ़ाया जाता है। दो लाख दस हज़ार लिमिट है दोस्तों। मेरे पास हेल्थ कार्ड भी है और मेरे पास सुपर कार्ड भी है, क्रेडिट कार्ड। तो देखिए सबसे पहले आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा यहाँ पर अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करें। आप सर्च करें यहाँ पर फ़ोन का लोन डॉट इन। ये वेबसाइट काफ़ी मदद करता है उन लोगों को जिनको यहाँ पर लोन अप्लाई करना नहीं आता है, अच्छे से मोबाइल चलाना नहीं आता है, तो इजीली वो सिंपली पढ़ के पढ़ के हर स्टेप को फॉलो कर सकता है, लोन को अप्लाई कर सकता है स्टेप बाय स्टेप। सारे इंग्लिश का इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हिंदी में दिया गया है, तो आप लोग ब्लॉग पढ़ के भी पर्सनल लोन अप्लाई करें दोस्तों। यहाँ पर फ़ोन का लोन डॉट इन का साइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप लोग एक्सिस बैंक से लोन लेना कैसे है, Bajaj Finance से लोन लेना कैसे है, सारी ब्लॉग पढ़ के आसानी से अप्लाई कर सकते हो। तो आप लोग ज़रूर वीडियो को देखने के बाद एक बार फ़ोन का लोन डॉट इन वेबसाइट पर विजिट ज़रूर कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लोन कैसे लेना है देख सकते हो कि Bajaj Finance Personal Loan आपको 40 लाख रुपए तक का मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर 96 मंथ का मैक्सिमम टेन्योर के साथ आपको पर्सनल लोन मिल जाता है। क्विक अप्रूवल है, तो इसके लिए यहाँ पर अप्लाई नाउ कर सकता हूँ। लेकिन दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ एप्लीकेशंस में कहाँ जाके आप अप्लाई करोगे। तो दोस्तों आपको नीचे चले आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा पर्सनल लोन की। तो यहाँ पर पर्सनल लोन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर देख सकते हो कि 40 लाख रुपए तक का मैक्सिमम लोन अमाउंट प्रोवाइड करता है Bajaj Finance, और 20,000 से शुरू करके। आइए जानते हैं Bajaj Finance Personal Loan जब लेने जा रहे हैं तो कुछ चीज़ें भी आपको जान लेना ज़रूरी होगा। आपको यहाँ पर 3 यूनिक वेरिएंट्स मिल जाता है लोन के। लोन अप टू 40 lakh, tenure up to 96 month, no guarantor और ना ही तो कोई भी collateral, no hidden charges, offers from new customers. तो यहाँ पर देख सकते हो कि आपको 3 यूनिक वेरिएंट्स मिल जाता है। Pick the loan variant the suit you best. Term loan मिल जाता है, flexi term loan and flexi hybrid loan. No part repayment charge, कोई भी पार्ट रिपेमेंट चार्जेस नहीं लगता है फ्लेक्सी टर्म लोन के लिए। और आ, आपको यहाँ पर 6 मंथ से मिनिमम टेन ईयर के साथ शुरू होकर 96 मंथ का मैक्सिमम टेन ईयर के साथ मिल जाता है। तो क्या करना है, यहाँ पर देखिए एलिजिबिलिटी, यहाँ पर कैलकुलेटर है, फ्लेक्सी डे विद इंटरेस्ट कैलकुलेटर। यहाँ पर चलिए क्राइटेरिया क्या है, जो मोस्ट चीज इंपॉर्टेंट है, eligibility criteria क्या है, इस लोन को कौन अप्लाई कर सकता है। इस लोन को अप्लाई कर सकता है दोस्तों एक इंडियन रेसिडेंट होना चाहिए, भारतीय नागरिक ही इस लोन को अप्लाई कर पाएगा। उम्र क्या होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों का क्वेश्चन रहता है। तो यहाँ पर 21 साल का मिनिमम उम्र से लेके 60 साल का मैक्सिमम आपका एज होना चाहिए। एम्प्लॉयड पब्लिक सेक्टर में हो, प्राइवेट सेक्टर में हो या एमएनसी में जॉब करता हो, यही एलिजिबल है। अगर आपका कोई भी पब्लिक सेक्टर में आप काम करते हो, प्राइवेट सेक्टर में काम करते हो, गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हो या एमएनसी में काम करते हो। सिविल स्कोर आपका कितना होना चाहिए, बहुत सारे लोगों का सवाल रहता है कि मैं Bajaj Finance में लोन अप्लाई कर रहा हूं, नहीं मिल रहा है। तो आपका सिविल स्कोर 685 और हायर होना चाहिए, 685 से ऊपर होना चाहिए, 685 मिनिमम होना चाहिए, तभी जाके आप Bajaj Finance Personal Loan को ले पाएंगे।
मंथली सैलरी आपका कितना होना चाहिए? पच्चीस हजार मिनिमम होना चाहिए दोस्तों मंथली सैलरी। अगर आपका पच्चीस हजार सैलरी है तो आप यहाँ से लोन अप्लाई कर सकते हो। बेस्ड ऑन द सिटीज दोस्तों, यहाँ पर अगर रूरल एरिया से हो सकता है आपका पंद्रह बीस हजार हो, अगर आप मेट्रो से हो तो पच्चीस हजार का मिनिमम होना ही चाहिए। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगता है, बहुत सारे लोगों का सवाल है Bajaj Finance में लोन अप्लाई करते समय आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगने वाला है, आइए देख लेते हैं। जो डॉक्यूमेंट्स आपका रिक्वायरमेंट है दोस्तों, यहाँ पर KYC, Aadhaar card, passport, voter ID, driving licence, letter of national population register और NREGA job card, PAN card. तो इनमें से कोई भी एक जो एप्लीकेशन देखिए दिया हुआ है जॉब कार्ड तक, वो एक पैन कार्ड लगेगा, उसके साथ एम्प्लॉय आईडी कार्ड लगेगा, सैलरी स्लिप लगेगा लेटेस्ट तीन मंथ का, और बैंक अकाउंट स्टेटमेंट लगेगा प्रीवियस तीन मंथ का, यूटिलिटी बिल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और पाइप गैस का bill. You should be eighty years और यंगर, आपका उम्र अस्सी साल के अंदर या छोटा होना चाहिए। At the end of the loan tenure, तो लोन टेनियर के इसे ये से आपका ये होना चाहिए, यंगर होना चाहिए, ठीक है। तो ये लोन को अप्लाई करना है तो आपको ये सारी चीज़ें जान लेना बहुत ज़रूरी है। जान के चीज़ें करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपका ही फ़ायदा, अगर आप अनजान बन के चीज़ें करोगे तो दोस्तों आपका लॉस है। तो हो सकता है आप यहाँ पर बोर हो, लेकिन दोस्तों आपको वीडियो पूरा देख लेना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर टाइप ऑफ फी क्या है, यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट ग्यारह परसेंट से लेकर पैंतीस परसेंट का सालाना इंटरेस्ट के साथ यहाँ पर Bajaj Finance में किया जाता है। प्रोसेसिंग फीस की बात करें थ्री पॉइंट नाइन थ्री परसेंट यहाँ पर of the loan amount include, यहाँ पर आपका टैक्सेस वगैरह सब कुछ इंक्लूड हो गए। बाउंस चार्जेस की बात करें सात सौ से लेके बारह सौ रुपए का पार बाउंस। बाउंस मतलब कोई भी ईएमआईज अगर आप ओवरड्यू करते हो, लेट फी करते हो, लेट पेमेंट करते हो, तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये चार्जेस देखना पड़ सकता है, ठीक है। स्टैम्प ड्यूटी क्या है, payable as per state laws and deducted up front from the loan amount. तो दोस्तों आपके स्टेट के हिसाब से वो वेरी करता है। तो यहाँ पर uh, कुछ चीज़ें आपको और बता दूं कि पैनल चार्जेस, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। From term loan, flexi term loan and hybrid term loan में यहाँ पर डिवाइड किया गया है। तो सारी चीज़ों में ये होता है। टर्म लोन जो है उसका जो deducted from the loan disbursement, ये सारे चार्जेस वगैरह का कब करता है। जो टर्म लोन है वो लोन अमाउंट की हिसाब प्रिंसिपल अमाउंट से ही ये कर देता है, डिडक्ट कर देता है। Flexi term loan added the first installment and flexi hybrid added to the first installment, वो ऐड हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारे चार्जेस हैं फ्लेक्सी वेरिएंट का देख सकते हो। यहाँ पर अगर दो, दो लाख का लोन लेते हो तो एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये आपका ये अमाउंट लेस हो जाता है, और इसके हिसाब से ही आपका तीस लाख तक का दिया हुआ है, बारह हज़ार nine hundred ninety nine rupees का चार्जेस लगता है।
तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो आ, कि क्या है वगैरह वगैरह सारी चीज़ें दिया गया है। मैं इसका लिंक ज़रूर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसमें ये कर सकते हो। अभी अप्लाई नाउ कैसे करना है, आपको यहाँ पर अप्लाई नाउ का बटन दिख रहा है, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका डायरेक्ट लिंक दे दूंगा जिससे आप इजीली लोन को अप्लाई कर सकते हो। तो आपको सबसे पहले अपना पर्सनल डिटेल्स देना है, जैसे कि आपका फुल नेम, आपका पैन कार्ड नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका पिन कोड, आपका सिटी, आपका एम्प्लॉयमेंट टाइप। फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशंस करके। आपको अपना एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स देना है, जैसे कि यहाँ पर कंपनी नेम क्या है, कंपनी टाइप क्या है, जॉब प्रोफाइल क्या है, वर्क ईमेल आईडी, वो आपका टोटल एक्सपीरियंस क्या है जॉब में, टोटल मंथली लोन्स कोई भी चल रहा है तो उसका अमाउंट देना है, जो भी ई एम आई पे कर रहे हो, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर क्या करना है ये बता दोस्तों, इस स्टेप में आपका इनकम वेरिफिकेशन होगा। Provide your salary bank account details for income verification. This help us evaluate your eligibility and prepare for your loan offer. Select you your bank with salary account, link your bank account securely with OTP net banking, share consent to fetch your bank statement. तो दोस्तों ये चीज़ आपको करना है, इसके लिए कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर income verification OTP net banking इसके जानने के लिए नो मोर करके देख सकते हो, हेल्प एंड सपोर्ट में भी ये कर सकते हो, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है आपको। नेक्स्ट स्टेप में आपको अपना बैंक दे देना है, जो भी बैंक में आपका सैलरी अकाउंट है। ये सारी चीज़ सिक्योरली होता है दोस्तों। यहाँ पर Bajaj Finance की ऑफिशियल साइट से मैं दिखा रहा हूँ, तो आप लोग भी सिक्योरली और ऑफिशियल साइट से ही करें, ऑफिशियल एप्लीकेशन से ही अपना बैंक। और यहाँ पर देख सकते हो कि फी स्टेप टू फॉलो, आपको ये करना है, फिर आपको ये करना है, ओटीपी वेरीफाई करना है, फेच कर लेगा बैंक स्टेटमेंट, यहाँ पर अपलोड करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ से इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से कर लेगा। दोस्तों आपके फ़ोन में एक ओटीपी आएगा, ओटीपी भी जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा तो दोस्तों आपको यहाँ पर ये कर देना है। आप ओटीपी को प्रोसेस कर देंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर आपका ये आ जाएगा एक, तो आपका ऑटोमेटिक फेच कर लेगा। तो उसके बाद गेट ये कर दिया, फिर से एक बार ओटीपी आपको करना है। देखिए बैंक फेच कर लिया आपका यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट, तो गेट ओटीपी फिर से एक बार कर देना है। और फिर से एक बार करके दोस्तों यहाँ पर देखिए ओटीपी फिर से आपके फ़ोन नंबर पे भेज देगा, इंटर बैंक ओटीपी आपको क्लिक कर देना है।
आ जाएगा your accounts.
और लिंक्ड, और दोस्तों यहाँ पर लुक लाइक there more accounts, दोस्तों यहाँ पर uh, आपको पूरा चीज़ें आ जाएगा। फिर आपको ये करना है, फिर आपको यहाँ पर अप्रूव पे क्लिक कर देना है, प्रोसेस को आगे बढ़ाना है। दोस्तों यहाँ पर अप्रूव पे आपको क्लिक कर देना है, authorise B F L to access your consent was receive successfully. आपका बैंक स्टेटमेंट हमने फेच कर लिया है। यहाँ पर देखिए बैंक स्टेटमेंट फेच सक्सेसफुली हो गया।
तो ये स्टेप होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर Bajaj Finance की तरफ से नेक्स्ट स्टेप में आगे बढ़ा दिया जाता है। ऑफिस एड्रेस वगैरह आपको फिल करना है, फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और ऐसे करके मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप बने रहिए वीडियो के साथ। दोस्तों मैंने आपको वादा किया कि वीडियो को मैं आपको पूरा प्रोसेस करके दिखाऊंगा जिससे आपको आसान हो लोन को अप्लाई करना। तो आपका भी जिम्मेदारी बनता है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अभी के अभी और इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना जिनको भी Bajaj Finance Personal Loan 2024 में अप्लाई करना है और आगे भी, तो प्लीज़ उनके साथ शेयर कर देना अपने दोस्तों रिलेटिव के साथ जिनको घर बैठे पर्सनल लोन अप्लाई करना था। मैं अंत में बहुत चीज़ें बताऊंगा जिससे आपको और फायदा होगा और पता चलेगा कि इसको लेना है कि नहीं लेना है। तो प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहें।
तो आपको यहाँ पर ऑफर दिखेगा लोन का और फिर आपको लोन समरी, फिर केवाईसी वेरिफिकेशन, बैंक डिटेल्स देना है जहाँ पर भी लोन अमाउंट लेंगे और एप्लीकेशन सबमिशन होगा, ई मैंडेट होगा, एग्रीमेंट होगा, लोन डिसबर्स होगा। इतने सारे स्टेप को फॉलो करके आपको ये लोन प्राप्त होगा। दोस्तों मैं यहाँ पर लोन को देखिए डिटेल्स से सक्सेसफुली मैंने एग्जिट कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मैं यहाँ पर Bajaj Finance Personal Loan के कुछ बेसिक डिटेल्स बताया और अभी मैं बता रहा हूँ Bajaj Finance Personal Loan को आपको अप्लाई करना चाहिए कि नहीं चाहिए। देखिए दोस्तों Bajaj Finance Personal Loan एक अच्छी प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट है और इसको आप अप्लाई कर भी सकते हो या आप नहीं कर सकते हो। देखिए दोस्तों ये आपके ऊपर है। आपको अगर इमरजेंसी है, नीड है तो दोस्तों आप Bajaj Finance Personal Loan को ले। और अगर आपका Bajaj ईएमआई कार्ड नहीं है तो दोस्तों आप ज़रूर बना लें, क्योंकि ये नो कॉस्ट ईएमआई कार्ड है, इसमें कोई भी रेट ऑफ इंटरेस्ट देखने को नहीं मिलता है और आप आसानी से फ्रिज, एसीज, टेलीविज़न सारी चीज़ें ले सकते हो, कूलर्स सारी चीज़ें ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर पर्सनल लोन की अगर बात करें तो दोस्तों देखिए यहाँ पर पर्सनल लोन की जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 35% है। और मैं आपको नहीं बताऊंगा कि यार ये आप मत ले या ले। दोस्तों यहाँ पर देखिए ये आपके ऊपर है या ये रेट ऑफ इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा होता है अकॉर्डिंग अगर देखें तो बैंक की बैंक से कंपेयर करें तो दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको एक ही बात कहना चाहता हूँ कि एक लाख का पैंतीस हज़ार तक का सालाना ब्याज आपको देखना पड़ सकता है Bajaj Finance में। तो Bajaj Finance Personal Loan अगर आप ले रहे हो तो सोच समझ के लेना, आ, हो सकता है आप ना लें। लेकिन दोस्तों आ, मेरा बस बताना था आपको Bajaj Finance Personal Loan apply कैसे किया जाता है। आप चाहो तो यहाँ पर आ, साइट में जाके देखिए यहाँ पर फ़ोन का लोन डॉट इन ज़रूर विजिट कर लेना। ये साइट काफ़ी मदद करेगा आपको, बताएगा आपको आ, कौन सी लोन आ, लेना चाहिए, कैसे लेना है, सबमिशन कैसे करना है, पूरी जानकारी। और यहाँ पर आपको मैंने जो एप्लीकेशंस मैं अप्लाई लोन करके बताया वो Bajaj की है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप इंस्टॉल कर सकते हो और दोस्तों रजिस्टर कर सकते हो। देखिए दोस्तों रजिस्टर करके आसानी से लोन पर्सनल लोन अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं ऐसे ही आपको फाइनेंस से जुड़ी जानकारी मैं देता रहूँगा अपने वीडियोस के माध्यम से। तो प्लीज़ चैनल के साथ जुड़ जाना और इस वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। तब तक के लिए चलते हैं और ऐसे ही आपका फाइनेंशियल प्रॉब्लम पूरा करने आ जाऊंगा और लाइव आपको लोन लेके भी मैं दिखाता रहता हूं, तो इसके लिए प्लीज़ प्लीज़ जुड़ जाइए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।